हेलो बच्चों, वेलकम टू एटीपी स्टार कोटा आज इस सीरीज में अगेन एक बहुत ही इंट्रस्टिंग अमेजिंग ट्रिक आपके लिए में लेके आया हूँ केनिजारो रियक्शन का तो केनिजारो रियक्शन कैसे होती है वो हम नहीं जानने वाले हम ट्रिक जानने वाले है जिससे बहुत ही कम समय में आप कोई भी सवाल केनिजारो का चुटकियों में कर सकते हो तो आर यू एक्साइटिड? येस? तो चलिए जानते हैं देखिए केनिजारो रियक्शन जो होता है बच्चों इसके अंदर हमारे पास ऐसा अल्डिहाइड होता है जिसमें आल्फा हाइड्रोजन जीरो होते है आल्फा हाइड्रोजन प्रेजन नहीं होते है जैसे की for example आप यहाँ पर देख सकते हो फर्मल्डिहाइड साथ में रियक्शन होता है concentrated alkali से और एक redox reaction होता है कैसा होता है redox reaction अब उसमें क्या होता है one of the unit इसका एक particular unit oxidize होता है और दूसरा reduce होता है तो पहली चीज़ अपने को दिमाग में क्या रखनी है कि एक तो हमारा बनेगा oxidation product और एक हमारा बनेगा reduction अब यहीं पर trick छुपा है oxidation का मतलब क्या होता है oxygen का addition तो यहाँ पर क्या करोगे यहाँ पर जो carbon और hydrogen का bond है इसको तोड़ोगे और जब oxidation करना होगा यह तो इनके बीच में जब तोड़ोगे तो कोई ना कोई तो बीच में आएगा तो oxygen का addition हो जाएगा oxygen का addition हो जाएगा as the medium is basic basic medium में यहां से H plus निकल जाएगा and हमारे पास यह product बन जाएगा तो oxidation के लिए क्या करना है? carbon hydrogen के बीच में किसको घुजाना है? oxygen को तो यह बन गया oxidation अब यहीं पर जब reduction product बनाना है तो reduction का मतलब यहां पर क्या होता है? addition of hydrogen hydrogen को add करने के लिए जगए तो बनानी पड़ेगी तो कहां है जगए hydrogen को add करने के लिए? योग इस sigma bond को तोड़ नहीं सकते तो यहां पर इस pi bond को तोड़ो pi bond को तोड़ो और तोड़के oxygen को H दे दो और carbon को भी H दे दो आ गया आपका answer दे, यहां से दिखिए क्या है? CH3 OH Do you understood the point? तो oxidation में क्या करते हैं? carbon hydrogen के बीच में oxygen को फसा देते हैं और यहां पर जब reduction होता है, तो उसमें hydrogen का addition होता है, pi bond तोटता है 2H आ जाते हैं यह होता है self के निजारो reaction जिसमें वही unit खुद को oxidize और reduce दोनों चीज़ करती है तो it is a type of disproportionation reaction लेकिन यहीं पर यह self के निजारो है, जिसमें दोनों unit same है, अब यहीं पर अगर दोनों unit अलग हो जाए तो क्या होगा? कौन oxidize होगा? कौन reduce होगा? अब कैसे oxidize करते हैं, reduce करते हैं वह तो पता आपको लगी गया now the point is, कौन करेगा? तो इसमें याद रखिये इसमें एक trick यह है, कि जो भी मालीजे काफी overweight है for example, motu है तो उसको reduce होने की जरूत होती है या oxidize होने की जरूत है? वह अपने weight को reduce करना चाहता है अब यहाँ पर इन दोनों में से छोटू और motu में motu कोन है भई? यह motu है और यह छोटू है तो motu क्या होना चाहिए? motu को क्या होना चाहिए? oxidize है reduce? weight reduce करना है तो motu यहाँ पर reduce होगा अगर motu reduce होगा बच्चो तो motu में pie bond को तोड़के क्या लगाओगे आप? H लगाओगे और यह alcohol में convert हो जाएगा और यहीं पर छोटू क्या हो जाएगा? फुर! oxidize हो जाएगा तो उसमें आप oxygen, carbon और hydrogen के बीच में लगा दोगे बच्चो क्या यह बात आप सभी को clear हुई? फंडा समझ में आया? I think यह काफी conceptual trick है और इसकी help से आप कोई भी सवाल कर पाएगे Hoping that you loved it Comment section में जरूर बताएगे कि आपको कैसी लगी अगला trick कौन सा चाहिए और like का button तुम दबा दीजिए Subscribe भी कर दीजिएगा Love you and see you in the next session